Hi friends, welcome to Arya Career Academy. आज हम लोग करेंगे current affair 25th Feb 2019 का। और अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिए ताकि कोई भी नोटिफिकेशन अपडेट होता आपको वीडियो मिलता रहे। और साथ साथ में नीचे में Telegram का लिंक दिया हुआ है, उसे ज्वाइन कर लीजिए जहां से आपको Current Affairs का PDF मिल जाएगा। सबसे पहले कल के क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। कल आपसे क्वेश्चन पूछा गया था, हड्डियों और दांतों के गठन के लिए निम्नलिखित में से क्या आवश्यक है? Which of the followings are required for the formation of bones and teeth. इसका करेक्ट आंसर था कैल्शियम एंड फास्फोरस। सारे लोगों ने करेक्ट आंसर दिया है। तो चलिए अब आज का सेशन चालू करते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, आईएसएसएफ विश्व कप 2019 में अपूर्वी चंदेला ने निशानेबाजी की किस प्रतिस्पर्धा में पहला पदक जीता? तो करेक्ट आंसर है 10 मीटर एयर राइफल में। अब देखिए आईआईएसएफ का विश्व कप मतलब इंडिया में आयोजित हो रहा, दूसरा क्वेश्चन ये भी बन सकता है। चलिए देख लेते हैं और कुछ भी। तो इंटरनेशनल स्पोर्ट्स फेडरेशन मतलब international shooting sports federation world cup कहाँ पर हो रहा है? इंडिया में हो रहा है। इसका 10 मीटर के राइफल में अपूर्वी चंडेला जो है ये फर्स्ट नंबर पर आई हैं। उसके बाद सेकेंड नंबर पर चाइना की रही हैं रोजो जाओ, और थर्ड पर रही हैं होंग एक्सयू। ठीक है, ये सारा हो गया आपको 10 मीटर राइफल के बारे में। अब यहाँ पर आईएसएसएफ के बारे में देख लीजिए, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन है ये, मेंबरशिप इसका टोटल 150 कंट्री लिए हुए है। ये कब फॉर्म्ड हुआ था? 1907 में फॉर्म्ड हुआ था। हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर है? जर्मनी, मुनिच एक जगह है जहाँ पर इसका हेडक्वार्टर है। तो ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हेडक्वार्टर कहाँ है आईएसएसएफ का, ये पूछा जाता है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? व्लादिमीर निशिन इसके प्रेसिडेंट हैं। चलिए ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। अब और भी देख लीजिए, देखिए सौरभ चौधरी जो हैं 10 मीटर एयर पिस्टल मैन में पहले नंबर पर रहे हैं। तो इंडिया अभी तक दो गोल्ड जीतकर दूसरे नंबर पर रहा है। 23 तारीख को चालू हुआ था, 23 तारीख को जो 10 मीटर एयर पिस्टल की वुमेन की जो थी वो चंडेला वो गोल्ड मेडल जीती थी। और 24 तारीख को जो हुआ सौरभ चौधरी जो है 10 मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीते। और ये 16 साल के उम्र में मतलब कि ये कारनामा कर दिखाएं और इनको यहाँ जीतने के बाद इनका ओलंपिक में जाना मोस्ट प्रोबेबली तय माना जा रहा है। अब देखिए 50 मीटर राइफल 3 पोजीशन मैन में पेनिस ईस्टन जो है वो जीते हैं और 25 मीटर पिस्टल वुमेन में मेजर विरोनिका जो है वो जीती हैं। ठीक है, मगर ये लोग अपने कंट्री के नहीं हैं। अपने कंट्री का दो ही गोल्ड जीता गया अभी तक, एक सौरभ चौधरी और एक यहाँ पर आप देख सकते हैं अपूर्वी चंदेला। तो ये दोनों लोग ने 10 मीटर राइफल में गोल्ड मेडल जीत लिए हैं, तो ये भी अच्छा है। अभी इंडिया का रैंकिंग 2 चल रहा है फिलहाल, अभी 3 दिन और खेल बाकी है।
चलिए देखते हैं हिप्पोकैम्प जिसे हाल ही में खोजा गया है किस ग्रह का चंद्रमा है? तो हिप्पोकैम्प जो है वो नेपच्यून का चंद्रमा है और नेपच्यून में बोला जाता है डार्क स्पॉट है। टोटल चौदह सैटेलाइट है, मगर ये पंद्रहवां खोजा गया है जिसका नाम है हिप्पोकैम्प। जैसे अर्थ का सेट मतलब कि मून किसको बोला जाता है, अर्थ का सैटेलाइट कौन सा है, मून है नेचुरल सैटेलाइट। उसी तरह हिप्पोकैम्प जो है ये नेपच्यून का नेचुरल सैटेलाइट है, ठीक है। रोटेशन जो है 15.7 दिन में होता है और रिवोल्यूशन जो है नेपच्यून का एक सौ पैंसठ दिन में होता है। चलिए देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। चुनाव आयोग ने मतदाता पंजीकरण एवं अन्य संबंधित सेवाओं के लिए कौन सा हेल्पलाइन नंबर जारी किया है? तो 1950 आपका करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन फोर देखते हैं, विश्व कप की सबसे विश्व की सबसे बड़ी मधुमक्खी वैलेस विशाल मधुमक्खी 40 वर्ष के पश्चात फिर से किस देश में खोजी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंडोनेशिया। तो आप बताइए 1981 में इसको रेड बुक में लिख दिया गया था कि ये विलुप्त हो गई हैं, मतलब अब नहीं पाई जाती हैं, मगर 40 साल बाद फिर इसे खोज लिया गया है। कहाँ पर? इंडोनेशिया के जंगल में। तो ये विलुप्त प्रजाति थी जिसको फिर से खोजा गया है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लीजिए, किस देश के राष्ट्रपति उमर अल बशीर ने फरवरी 2019 में देश में एक साल की आपात आपात की घोषणा की? तो सूडान इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन सिक्स कर लीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, निम्नलिखित में से किसे सियोल शांति पुरस्कार 2018 से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा श्री नरेंद्र मोदी। तो हम आपको ये क्वेश्चन रेगुलर बेसिस पर दो तीन दिन देंगे, क्योंकि ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है कि आपको कहीं ना कहीं देखने के लिए मिले मिल जाएगा ये, ठीक है। तो इसलिए इसको दो तीन दिन हम रेगुलर आपको बताएंगे ही बताएंगे। तो ये चौदहवां सियोल पीस प्राइज था, ठीक है, साउथ कोरिया द्वारा दिया गया था। प्रधानमंत्री को पहले व्यक्ति हैं भारत में जिनको ये मिला है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका में टेस्ट सीरीज जीतने वाली पहली एशियाई टीम कौन बनी? तो ये करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीलंका। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस संगठन ने एरोबिक्स 150 का प्रस्ताव किया है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन जो है ये किया है, तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देख लीजिए, ईजीटीए कप अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन वेट लिफ्टिंग किसने जीता? तो से देखिए सेखम मीराबाई चानू। ये भी क्वेश्चन हम आपको रिपीट किए हैं। अब हालांकि मंथ लास्ट हो रहा है तो आज में जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा कल तक आपको हंड्रेड या कल या परसों तक हंड्रेड क्वेश्चन इस मंथ का जो इंपॉर्टेंट होगा वो हम जल्दी प्रोवाइड करा देंगे आपको, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया ए। क्वेश्चन नंबर दस देखते हैं, स्वच्छ शक्ति सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित किया गया? तो कुरुक्षेत्र इसका करेक्ट आंसर हो गया। चलिए अब स्टैटिक क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट। हम स्टैटिक क्वेश्चन आपको हर दिन जो बताते हैं, अगर लिखते चलिएगा तो आपका 200 क्वेश्चन तैयार होगा जो बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और जो हम टॉपिक करते हैं वो पूरा का पूरा कर देते हैं, जैसे कि टेम्पल कर रहे हैं, एनएच हाईवे कर रहे हैं, ब्रांड एम्बेसडर कर रहे हैं, तो इसमें ये पूरा जब कंप्लीट हो जाएगा, अब फिर बायोलॉजी भी साथ साथ में कुछ कुछ क्वेश्चन डालते चलते हैं। तो ये जब क्वेश्चन टॉपिक कंप्लीट होगा तब फिर दूसरे टॉपिक पर जाएंगे। तो इस तरह करके हम कोशिश करते हैं कि जो इंपॉर्टेंट है उसको हम करा दें। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन है N H forty four is the longest national highway in India. तो ये हम आपको टोटल अभी तक पाँच से छः नेशनल हाईवे बता चुके हैं। तो आज एन एच फोर्टी फोर के बारे में बात करेंगे। ये लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे है इंडिया का, तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस किलोमीटर का, श्रीनगर से कन्याकुमारी तक। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है सांची स्तूपा। सांची स्तूपा कहाँ है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो ये है मध्य प्रदेश में। ठीक है, थर्ड सेंचुरी बीसी में इसको बनाया गया था और किसके द्वारा बनाया गया था? तो अशोक के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिद्धि विनायक टेम्पल। सिद्धि विनायक टेम्पल जो है ये मुंबई में है। ठीक है, प्रभा देवी पैलेस जो है वहाँ पर। तो याद रखिएगा सिद्धि विनायक टेम्पल मुंबई में है। अब बनवाया कब गया था? उन्नीस नवंबर अठारह सौ एक को बनवाया गया था। और किसके द्वारा बनवाया गया था? तो लक्ष्मण विटू और दीयूभाई पाटिल के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रांड एम्बेसडर से। तो मुथूट ग्रुप के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो हैं अमिताभ बच्चन। नेक्स्ट देखते हैं, Assam government has decided to make Hima Das state brand ambassador for the sports. आपको पता है कि चार सौ मीटर में इन्होंने गोल्ड जीता था, तो इनको असम गवर्नमेंट जो है वो अपना ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर स्पोर्ट्स के लिए चुना है। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। चलिए हो गया, टोटल पांच क्वेश्चन था स्टेटिक्स का, कंप्लीट हो गया। अब रिवीजन कर लेते हैं कल के क्वेश्चन का। और अगर अभी तक आप लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर लीजिए वीडियो को और साथ साथ में सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। कल का क्वेश्चन है, दस क्वेश्चन आता है, उसको रिवीजन करते हैं जल्दी जल्दी से। तो न्यायमूर्ति उमानाथ सिंह किस राज्य के प्रथम लोक आयुक्त नियुक्त किए गए? नागालैंड आपका करेक्ट आंसर हो गया। निम्नलिखित में से किसे सियोल शांति पुरस्कार दो हज़ार अठारह से सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर हो गया नरेंद्र मोदी। तो देख लीजिए जो सियोल शांति पुरस्कार है उन्नीस सौ नब्बे में स्टेब्लिश हुआ था, सबसे पहले स्पेन को दिया गया था और दो हज़ार उन्नीस के लिए नरेंद्र मोदी को चुना गया। दो हज़ार सोलह में आपको डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में डेनिस मुकवेज को मिला था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। केंद्रीय कपड़ा मंत्री श्रीमती स्मृति ईरानी ने किस राज्य में बाईस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को समन्वित व्यापक ईरी फार्मिंग का शुरुआत की? तो अरुणाचल प्रदेश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पेमा खांडू यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, बी डी मिश्रा आपके गवर्नर हैं। ये सारा कुछ तो हम आपको बता चुके हैं। लोकसभा में दो सीट है, राज्यसभा में एक सीट है। और यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बताते हैं, हम आपसे कल पूछे थे एक क्वेश्चन जो शायद बहुत कम लोग ने आंसर दिया है, फिर से आज क्वेश्चन उसी को दोहराते हैं कि बुद्धिस्ट मॉन्क का सबसे बड़ा मठ जो है अरुणाचल प्रदेश में, उसका नाम आप लोग कर, आप लोग जरूर लिखिए कमेंट सेशन में, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सिंधु नदी जल संधि 1960 के तहत किन तीन नदियों के जल के पूरी तरह इस्तेमाल का अधिकार भारत को दिया गया? तो ब्यास, सतलज और रावी। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है कि सिंधु जल संधि कब हुआ था? तो 1960 में। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, सौ वर्ष पहले विलुप्त हो गई कछुआ की कौन सी प्रजाति फिर से प्राप्त हुई है? तो फोरडीना विशाल कछुआ। अब यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें आज आपको मधुमक्खी का एक विलुप्त प्रजाति को बताएं, कल आपका एक कछुआ का बताए थे, तो ये सब क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। प्रधानमंत्री ने 21 फरवरी 2019 को दक्षिण कोरिया के किस विश्वविद्यालय के महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया? तो सोनसोई विश्वविद्यालय। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं, राष्ट्रपति ने किस वर्ष के भारतीय स्टंप एक्ट के में संशोधन की मंजूरी दी? तो 1899 एक्ट था, उसको मंजूरी दे दी है। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस 2019 किस तिथि को मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 21 फरवरी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, किस देश के राष्ट्रपति ने विशेष अंतरिक्ष बल के गठन करने के आदेश पर हस्ताक्षर किए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यूएसए। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए, निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रपति खेल 2022 को शुभारंभ होगा? कौन, देखिए निम्नलिखित में से राष्ट्रीय खेल 2022 का शुभारंभ होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा क्लाउडेड लियोपर्ड। और ये नया खेल है जो राष्ट्रीय खेल 2022 में जोड़ा जाएगा और 2022 का नेशनल गेम कहाँ पर होगा? मेघालय में होगा, इसको भी याद रख लीजिएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं। अगर अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक जरूर कर दीजिए। क्वेश्चन ऑफ द डे देखिए, टेनिस में कतर ओपन 2019 की महिला एकल विजेता कौन है? चार ऑप्शन देख लीजिए, Simona Halep, B Serena Williams, C Elise Mertens या डी नोआमी ओसाका। ये करेक्ट आंसर आपका जरूर होगा। आप लोग यदि कमेंट सेशन में जरूर इसको लिखिए, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जाता है। अगर आप कमेंट सेशन में गलत भी दे देते हो तो कल आपको इसका आंसर पता चल जाएगा, तो हमेशा के लिए आपको याद हो जाएगा। और 110% इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आता ही आता है। टेनिस से संबंधित तो हर साल कुछ ना कुछ आपको एक क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। स्पोर्ट्स से संबंधित जितना भी एग्जाम दोगे इंडिया में, सब में कुछ ना कुछ पूछा ही जाता है। तो इसका आंसर कमेंट सेशन में जरूर लिखिएगा। चलिए, thank you for watching, share and subscribe, और ज़्यादा से ज़्यादा।